हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। प्रे करती हूँ आप सब हमेशा खुश रहें। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel R K food cooking Swad ka raj में। तो आज हम बनाएँगे बहुत ही मज़ेदार and crunchy and crispy नाश्ता, बहुत थोड़े से सामान से और ईजिली आपके घर में सारा कुछ अवेलेबल होने वाला है। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। एंड उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना एंड वीडियो में एंड तक बने रहना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल लेंगे और इसमें दो टेबल स्पून मैदा लेंगे और इसमें ये थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे और ये दो टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। और ये थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा डालें, डो को ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है, बस सॉफ्ट बनाना है बिल्कुल एकदम। देखिए इस तरह से। और अब इसको बस बिल्कुल पाँच मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। तो अभी मैंने तीन से चार आलू लिए हैं, इसको कद्दूकस कर लेंगे। देखिए मैंने सारे आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और ये चाट मसाला आधा चम्मच। इसको डालने के बाद आपको और कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ थोड़ा सा नमक डालें, क्योंकि हमने मैदा में भी नमक डाल कर रखा हुआ है। और ये ढेर सारे फ्रेश कोरिएंडर लीव्स डाल दें, इसको डालने में कोई कंजूसी नहीं। और ये तीन से चार मैंने हरी मिर्च कट करके रखी थी, इनको भी डाल देंगे। अगर आप तीखा थोड़ा कम खाते हैं तो थोड़ी कम डालें। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को। आलू में एकदम बिल्कुल मिल जाना चाहिए मसाले को। तो हमने जो डो बना कर रखा था वो भी बिल्कुल तैयार है। अब इसको बस हाथ से थोड़ा सा ठीक कर लेंगे इस तरह से। अब इसके दो भाग कर लेंगे और फिर से एक गोल पेड़ा बना लेंगे इसका। अब एक इसको बेल लेंगे।
तो देखिए मैंने इसको बेल कर बिल्कुल बड़ा कर लिया है। अब बिल्कुल ये रेडी है। थोड़ा मोटा रखें, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है आपको पूड़ी को। अब ये जो आलू का मसाला बनाया था हमने, इसको इस पर फैला देंगे चम्मच से। आलू का मसाला भी पतला पतला फैलाएँ, ज़्यादा मोटा ना फैलाएँ। और इस तरह से आप रोल कर लेंगे इसको। और अभी इस तरह से थोड़ा थोड़ा राउंड राउंड घुमा देंगे। तो अब ये बन चुका है। अब नाइफ से इसके आगे का भाग और पीछे का भाग निकाल देंगे। और इस तरह से बीच से कट लगा लेंगे। सारे कट एक बराबर लगाना है आपको। तो देखिए सारे कट लग चुके हैं और पीछे का भाग भी निकाल देंगे। अब इनको हाथों पर लेंगे इस तरह से और बिल्कुल इसी तरह से हल्के से इसको फ्लैट कर देंगे। ज़्यादा आपको घुमाने, चलाना नहीं है इसको, नहीं तो ये फट जाएंगे। इस तरह से बस हाथों से शेप दे देनी है आपको, उंगलियों की सहायता से। इसी तरह से हम सारे पेड़ों को इस तरह से बना लेंगे एकदम पेड़े के शेप में। और ये बिल्कुल रेडी है। अब एक बाउल में थोड़ा सा मैदा डालेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करें ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहें। और बाद में थोड़ा सा पानी और ऐड करते हैं। तो देखिए मैंने बनाकर एकदम बिल्कुल इसको तैयार कर लिया है। अब ये जो मैंने पेड़े बनाकर रखे थे उनको इसमें डिप करेंगे इस तरह से और निकाल देंगे। कढ़ाई मैंने ऑलरेडी ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, उसमें एक एक करके ये सारे छोड़ देंगे। तो इस नाश्ते को आप रात में बनाकर तैयार कर सकते हैं और सुबह इसको फ्राई करके खा सकते हैं। सुबह में इतना टाइम नहीं होता है बनाने के लिए, तो आप रात को इसको प्रिपरेशन करके रख लें और सुबह बनाकर एकदम गर्मा गर्म खाएं। तो देखिए पलट कर दूसरे साइड से भी सेक लेंगे। इनको लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, ज़्यादा डार्क गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, वरना इनका टेस्ट थोड़ा कड़वा हो जाता है। तो आप लाइट गोल्डन ब्राउन ही रखें इसको। तो देखिए बिल्कुल रेडी है, मैंने निकाल दिया है। और इसी तरह से सारे निकाल लेंगे। आपको भी इसे इस कलर का रखना है।
तो अब ये बनकर बिल्कुल रेडी है। मैं इसको एक प्लेट में सर्व कर रही हूँ। आप इस नाश्ते को चाय के साथ या फिर सॉस के साथ किसी के भी साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप अपने घर पर। तो बनकर ये रेडी है यम्मी एंड क्रिस्पी नाश्ता। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा हमारी वीडियो कैसी लगी। साथ ही साथ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी न्यू न्यू वीडियो आप तक पहुँचते रहें। एंड मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। वीडियो का एंड तक देखने के लिए।